हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Bombay ice halwa. इसको mahim ka halwa भी कहा जाता है। मिठाई के डब्बे में जब हम मिक्स मिठाई लेते हैं उसमें हमेशा ये एक मिठाई ज़रूर होती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए बनाते हैं ice halwa. इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप काट कर मैदा लिया है, बहुत भर कर नहीं लेना है, और एक कप बिल्कुल अच्छे से भर कर मैंने ली थी चीनी। आधा कप पिघला कर आपने लेना है घी, गर्म नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा मेल्ट करके आधा कप मेजर करके ऐड करें, और आधा कप हम लेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने उबाल कर ठंडा किया हुआ लिया है, आप कच्चा भी ले सकते हैं, बट फ्रिज का ठंडा दूध मत लीजिएगा। और बस इन सारी चीज़ों को पहले हमने मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम अभी ऑन नहीं करना है। इसको तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए बीट कर लें अच्छी तरह से, ताकि मैदे के अगर कोई लम्ब्स है तो वो पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ ये बन के तैयार हो गया है। एक बार इसका स्मूथ सा पेस्ट बन जाता है, उसके बाद आपने गैस का फ्लेम ऑन कर लेना है। मैंने अभी इसको लो फ्लेम पे छोड़ा है एक से दो मिनट के लिए, ताकि ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। जैसे जैसे हीट इसको लगेगी वैसे वैसे चीनी इसमें मेल्ट होने लगेगी और ये मिक्सचर थोड़ा इस तरह से स्मूथ और पतला दिखाई देने लगेगा। तो बस इसको पकने के लिए दस से बारह मिनट ही लगता है। मैंने यहाँ पे अच्छे तरह से इसको मिक्स कर लिया है, फ्लेम मीडियम ही रखा है और आप देख सकते हैं कढ़ाई छोड़ने लगा है ये। धीरे धीरे ये थोड़ा सा हार्ड और बॉल की फॉर्म में आ जाएगा, पर तब तक हमने इसको अच्छी तरह से कुक कर लेना है। अगर आप बहुत लो रखेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक पैन लिया है, आप चाहे तो एल्यूमिनियम की कढ़ाई भी ले सकते हैं, बट उसमें फ्लेम आपने लो ही रखना है थ्रू आउट, क्योंकि ये नीचे लग जाता है। अब यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा हार्ड होने को आया है, because चीनी होती है इसके अंदर, तो ये थोड़ा सा टाइट होने लगता है मिक्सचर और चलाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, इसलिए आराम आराम से पेशेंस के साथ आप बनाइएगा। तो तकरीबन पाँच मिनट हो गए, आप देख सकते हैं इस तरह से रेशे इसके फॉर्म हो गए हैं। मैदे में थोड़ी सी चिकनाहट होती है, थोड़ा सा स्टिकी होता है वो, तो ये यहाँ पे एक लंप की तरह फॉर्म हो गया है। ये नीचे जो वाइट दिखाई दे रहा है ना, ये चीनी है। तो आपने इसको पकाना है और कुछ टाइम तक। ये थोड़ा थोड़ा हार्ड होने लगेगा, बॉल की स्टेज में आ जाएगा, साइड्स छोड़ने लगेगा और एक साइड गैदर हो गया है। इसको हम मिक्स करते रहेंगे इस तरह से। और फिर जब ये इस तरह से रेशे फॉर्म होने लगे ना, तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे प्लेट पर निकाल कर साइड में रख दिया है। उसको हम एक मिनट ठंडा कर लेते हैं। तब तक फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो रखिएगा और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें, ताकि ये इस तरह से एक दूसरे को चिपके नहीं। नीचे की जो चीनी है ना, वो कैरमलाइज होके ब्राउन स्पॉट्स पड़ सकते हैं, इसलिए आराम से मिक्स कर लें। यहाँ पे ये देखिए ठंडा हो गया था इतनी देर में, आप देख सकते हैं मैंने इसको निकाल कर चेक कर लिया था, हाथों पे बिल्कुल नहीं चिपक रहा है और बिल्कुल इसका एक बॉल सा फॉर्म हो रहा है। जब ऐसे हो जाए तो गैस का फ्लेम आपने ऑफ कर लेना है। तो ये मिक्सचर अभी तैयार हो गया है। अभी मैंने इसको डिवाइड कर लिया है दो इक्वल पोर्शंस में, ये देखिए ऐसे, और एक पोर्शन निकाल कर मैंने बटर पेपर पर ऐड किया है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो नॉर्मल जो प्लास्टिक होता है ना, आप उसके ऊपर भी इसको बेल सकते हैं। बाकी बचे हुए आधे में मैंने येलो फूड कलर ऐड करके अच्छी तरह से इसको मिक्स करके साइड में रख दिया है। इसको आप थोड़ा सा ठंडा कर सकते हैं, इतना कि आप उसको मैनेज कर सकें। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने थोड़ा मिक्स कर लिया है। बटर पेपर पे ये नहीं चिपकेगा, थोड़ा सा गर्म था इसलिए मैंने इसको दबाते हुए थोड़ा सा मल लिया है और स्मूथ कर लिया है। अब इसके ऊपर दूसरा बटर पेपर लगाकर आपने इसको बेल लेना है। जितना आपसे होता है उतना पतला बेल लीजिए, जितना पतला वो होगा उतना ही वो खाने में टेस्टी लगता है और अच्छे से सेट भी हो जाता है। ये देखिए बहुत ज़्यादा एकदम राउंड तो नहीं मैंने बेला था, लेकिन जितना हो सकता उतना उसको मैंने फैला लिया था और काजू और बादाम के कतरन से मैंने गार्निश कर लिया। बारीक काट के आपने ऐड कर लेना है और फिर उसको फिर से बेल ले ताकि वो चिपक जाए उसके ऊपर नट्स। अब इसको हम साइड में रख देते हैं। इतनी देर में ये देखिए अभी थोड़ा सा ठंडा हो गया है अभी, लेकिन इतना नहीं कि आप इसको बेल नहीं सकते। तो बस यहाँ पे जो स्पून पे लग गया ना उसको आपने इस तरह से स्क्रेप करके निकाल लेना है और इसके ऊपर मैंने दूसरा बटर पेपर लगा लिया है। इसमें ऑलरेडी घी होता है तो घी लगाने की ज़रूरत नहीं है बटर पेपर पे। बस इसमें इसको पतला बेल लें, जितना हो सकता है उतना पतला बेल लें। उसके बाद हम इसको फिर से गार्निश कर लेंगे बादाम और पिस्ते की बारीक बारीक कतरन से। इसे ये देखने में अच्छा लगता है। मैंने यहाँ पे फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर ऐड नहीं किया था। जब हम मिक्सचर बना रहे थे कढ़ाई में तभी आप इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इसको अभी हम इस तरह से थोड़ा मैंने साइड में रख दिया, दोनों बेल कर तैयार हो गया था। कट्स लगा लेंगे इसके ऊपर। तो यूजुअली ये थोड़े बड़े साइज़ में होता है, स्क्वायर शेप में कट किया जाता है। मोस्टली तो घी बहुत ज़्यादा होता है इसमें, ये देखिए परफेक्ट है, स्टिकी भी है। तो यहाँ पर जितना ज़्यादा आप घी और चीनी की क्वांटिटी ऐड करेंगे उतना ही ये ज़्यादा पतला, परफेक्ट और ज़्यादा मुंह में घुलने वाला बनेगा। मैंने एक कांस्टेंट हीट पर इसको पकाया है और ये परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। तो पीसेस अलग करके कुछ देर हम इसको यहीं पे छोड़ देते हैं ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो कुछ टाइम बाद ये देखिए थोड़ा ठंडा हो गया था ये, और मैंने ना पीसेस कट कर लिए हैं नीचे बटर पेपर के। एक के ऊपर एक अगर आप रख देंगे तो ये एक दूसरे को स्टिक हो जाते हैं बिकॉज़ ये स्टिकी होते हैं। तो बीच में बटर पेपर रखना बहुत ज़रूरी है। आप इसको इसी तरह स्टोर करिएगा बटर पेपर के साथ ही, ताकि आपस में ये स्टिक नहीं हो। तो देखने में जितने यहाँ पे ये टेम्पटिंग लग रहे हैं खाने में, उससे भी ज़्यादा टेस्टी। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, बगैर सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. अल्लाह हाफिज़। Bye bye.